हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप लोग सोच रहे होंगे कि ये सब क्या हो रहा है। हमारी पार्टी हो गई थी ख़त्म, सारे गेस्ट अपने अपने रूम में गए थे और हम मियाँ बीवी ऊपर फ्लैट में गए। सबसे पहले मैंने पूरा किचन साफ़ किया। कल सुबह जो गृह प्रवेश की पूजा के लिए किचन की तैयारी थी वो सारा किया और साढ़े ग्यारह बजे हम लोग घर आए। पंद्रह मिनट के अंदर कपड़े चेंज किए और मैं पहुंच गई हूँ होटल। <laughs> रात के बारह बजे मेरी नंदे सब एक ही रूम में इकट्ठा हैं और दूसरे रूम्स में बाकी लोग सारे सो रहे अपने अपने रूम्स हैं। तो ये हमारे घर की रीत है कि ना रात को सारे इकट्ठे होके बातें करते हैं। तो एक जगह सारे नंदोई ब्रदर्स सब बैठे हैं मेरे ससुर जी के साथ, ये देखिए। और दूसरी जगह पे सारी नंद, मेरी तीनों नंदे, मेरी सास सब रात को बैठी है। सो ये जो रास्ते के खाने का हैम्पर हमने बनाया था, याद है ना आपको? तो अब सुबह टाइम मिलेगा कि नहीं, इसलिए मैंने सोचा अगर अब जब हम आ ही गए हैं रात को तो पहले ही दे देते हैं, क्योंकि सुबह मैं हवन में होने वाली हूँ, दोबारा बिज़ी गृह प्रवेश के रीत रिवाज में बिल्कुल बिज़ी रहूँगी। उसके बाद नाश्ता और सब अपने अपने घर के लिए रवाना होने वाला है, इसीलिए मैंने सोचा रात को ही मैं ये देखे फ्री हो जाती हूँ। और जो बाकी लोग सो रहे हैं उनको मैंने पूरा प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद अगले दिन बैठ के फटाफट आके सबको दिया। सो ये मेरी नंदों के रूम में हम <laughs> पहुँच गए। मेरी बड़ी वाली ननद देखे कितनी बिजीली पैकिंग में लगी है, ये सारा डाल के लेके जाना है। <laughs> खूब मस्ती करते हैं। अभी आप धीरे धीरे देखिएगा आगे आगे होता है क्या। ये मेरी छोटी ननद जयपुर वाली और ये मेरी सबसे छोटी ननद मेरे हस्बैंड की कज़न, वो चेन्नई रहती है। तो इस तरीके से सबको उनका रास्ते के खाने के हैम्पर दिए। मेरी मदर इन लॉ वहाँ बैठी थी, उनको मैंने बताया कि आपके रूम में मैंने रख दिया आपके वाला हैम्पर। और फिर उनके लिए भी मैं ले आई कि आप देख लो कि ऐसा बनाया है, वहाँ रूम में जिनको देना था दे दिया। और ये आप देख रहे हैं बीकानों के राजभोग के डब्बे। तो बस अब थोड़ी देर में हम यहाँ तसल्ली से बैठ जाएंगे। और ये बिल्कुल ही कतई ना हमें पता था कि धीरे धीरे बातें करते करते रात के ढाई बजने वाले हैं हम सबको, इतने गप्पे मारेंगे। I think सबके घरों में यही होता है, कोई शादी ब्याह हो, कोई फंक्शन हो, जहाँ सब इकट्ठे होते हैं तो रात को एक कमरे में कुछ पाँच दस लोग ऐसे होते हैं जो रात भर बैठ के मस्ती करते हैं, ताश खेलते हैं, गप्पे आते हैं। ये देखिए धीरे धीरे करके आ, मेरे जो एक और बुआ सास है छोटे वाले, उनके दामाद आ गए। फिर सारे जितने भी घर के दामाद हैं एक ही रूम में आ गए। बड़े वाले जिया जी बोल रहे नहीं नहीं मैं तो सोऊंगा, मैं थक गया हूँ। और हम सब हंस रहे हैं, अच्छा ये सोने वाले हैं। उधर जो हमने रूम हैम्पर्स बनाए थे जे बी आर के, आपने देखे, धीरे धीरे हम सब ने वो खोलने शुरू कर दिए <laughs> खाने के लिए। यही तो पर्पस होता है, बातें करेंगे, खाएंगे, मस्ती करेंगे। इनको आ रही है नींद, लेकिन इनको बातें भी करना है, मज़े भी करना है। सो ये वही जे बी आर के हैम्पर्स हैं जिनमें हमने खूब सारे ड्राई फ्रूट्स, पोहे, चिवड़े, I mean not पोहे, चिवड़ा, नमकीन किए थे। ये मेन स्नैकिंग तो अब होती है इन सब चीज़ों की शुरू। आप समझ पा रहे हैं मेरे को कितनी खुशी मिल रही है बताते बनाते कि हमने क्या गप्पे मारे। और हाँ, हमारा जो पार्टी हुई थी, उसमें कचौरियाँ भी बनी थी, हमें तो याद नहीं, पता नहीं। तो मेरी जो सबसे छोटी ननद है, उन्होंने एक्स्ट्रा कचौरियाँ बनवाई और पैक करके ले आई, क्योंकि उन्हें तो पता था रात को सब बैठेंगे। फिर हम सबने बैठ के वो कचौरी खाई और मैं और संगीत तो वाह ऐसे हो गए कि इतनी अच्छी कचौरियाँ यार, हमें भी खानी और बनवानी थी। फिर इसकी, उसकी, इन सब की, इसने जाके यहाँ ऐसे किया, इसने जाके वहाँ ऐसे किया, यही सब बातें तो एक दूसरे की बचपन की कहानियाँ बता बता के, सुना सुना के टांग खींचना <laughs> होता है। तो ये जो आप देख रहे हैं, जो भाई साहब इतनी मस्ती में है, ये है मेरे भाई साहब निर्मल भाई साहब, यानी कि जेठ है, बुआ सास के बेटे, उदयपुर रहते हैं। इनके बेटे की भी हमने शादी कवर की थी दो साल पहले। अमेजिंग, राजा महाराजाओं की शादियों से जैसा था बिल्कुल। और बस यही सारे बातें। अब बताओ, आप लोग के भी घरों में ये होता है ना, सारे इकट्ठे हो जाते हैं। मेरे मम्मी के साइड भी यही होता है, हम लोग शाम से सारे इकट्ठे हो जाते हैं, चाचा चाची मम्मी पापा सब कज़न्स बैठ के खूब मस्ती करते हैं। कई बार तो ये सारे जेंट्स इकट्ठे होकर ताश खेलना शुरू कर देते हैं, कई बार तो सिर्फ बातें होती है। सबसे ज़्यादा तो हंसी मुझे <laughs> आ रही थी, दीदी बोल रही थी सुबह पाँच बजे गृह प्रवेश है और मैडम यहीं बैठी है। आप देख रहे हैं मेहंदी कितनी काली हो गई। तो बस तीन बजे तक हमारा ये मस्ती भरा प्रोग्राम चलता रहा। फिर हम सब अपने अपने रूम में गए सोए। मैं और जैन साहब बिल्कुल नहीं सोए, क्योंकि अगर सो जाएंगे तो उठेंगे कैसे। फोर थर्टी तक हमें नहा धो के बिल्कुल रेडी होना था गृह प्रवेश के फंक्शन के लिए। और फोर थर्टी तो जैन साहब नहा के पंडित जी को हमारे नए घर से पुराने घर लेके आए आगे का कार्यक्रम शुरू करवाने के लिए।